Friends, welcome back to my YouTube channel. चलिए आज एक और लर्निंग वीडियोस के ऊपर हम फोकस करते हैं। आज हम सीखेंगे Trend के बारे में कि Trend क्या होता है और कैसे हम Trend को आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। हम ये चीज़ सीखने की कोशिश करेंगे। Trend हर एक पे सेम होता है, सेम तरीके से काम करता है, चाहे वो स्टॉक हो, चाहे वो इंडेक्स हो, चाहे वो फ्यू क्रिप्टो हो, कोई भी चीज़ हो, हर एक पे सेम तरीके से काम करता है। तो सवाल ये आता है कि हम कैसे Trend को आइडेंटिफाई करें, ढूंढें कैसे कि किस Trend में चल रहा है। ठीक है, तो हम कोई भी कोई भी स्टॉक ले लेते हैं। Let's say अगर हमने सिप्ला ले लिया एग्जाम्पल के लिए, ठीक है, हमारा टाइम फ्रेम हमें देखना होगा। हर एक टाइम पे सिस्टम वही काम करता है, जितना बड़ा टाइम फ्रेम होता है उतना ही ज़्यादा रिलायबल होता है वो Trend. ठीक है, तो जनरली अगर आपको शॉर्ट टर्म के लिए देखना होता है तो आपको डेली Trend को यूज़ करना होता है, और अगर इंट्राडे में कर रहे हैं तो पाँच मिनट, एक मिनट या फिर मैक्सिमम पंद्रह मिनट का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो चलिए समझते हैं कि Trend को आइडेंटिफाई कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं Trend कितने तरीके का होता है। तो Trend टोटली तीन तरीके का होता है। कैसे, कौन कौन से Trend होते हैं? सबसे पहला होता है अप Trend, जो कि ऐसे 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 करके जाएगा। डाउन Trend, उसका जस्ट अपोजिट ऐसे ऐसे करके आएगा। और एक होता है साइडवेज, जो ना ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा, वो बीच में ऐसे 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 करके चलते रहेगा। इसी के अंदर स्टॉक मूव करते रहेगा या प्राइस मूव करते रहेगा, तो इसको बोलते हैं साइडवेज। तो ये टोटल तीन ही तरीके के Trend होते हैं मार्केट में जो काम करते हैं, उसके अलावा चौथा कोई Trend नहीं होता है। ठीक है, तो चलिए अब हम कैंडल्स यहाँ पे बहुत सारे बने हुए हैं। इन कैंडल्स को देखने के बाद हमें काफ़ी कंफ्यूजन होता है कि कब अप Trend हो रहा है, कब डाउन Trend हो रहा है। ये पता लगाना एक बिगिनर के लिए बहुत मुश्किल होता है, बहुत कंफ्यूजिंग होता है। कौन से टाइम पे आप ये देख पा रहे हो कि अप जा रहा है, कौन से टाइम। अब जैसे ये देखो, ये नीचे भी गया, ऊपर भी गया, नीचे भी गया, कंफ्यूजिंग है। यहाँ से बहुत ऊपर गया, फिर बहुत नीचे गया। तो ये क्या करता है, हमें बहुत कंफ्यूज करता है कि एग्जैक्टली Trend है किधर। तो इसके लिए, इस चीज़ को आसानी से समझने के लिए हम रिप्ले मोड में चलते हैं पीछे, और एक सेकंड काफ़ी पीछे चलते हैं। लेट से हम 2022 है तो चार पाँच साल पीछे चलते हैं। ठीक है, वन डे के चार्ट पे हम चलेंगे और रिप्ले मोड में करेंगे ताकि हमें पता चले कि ठीक है, ये रहा 2014। तो 2014 से मैंने रिप्ले मोड लगा दिया यहाँ पे। अब हमें नहीं पता कि आगे का Trend क्या होने वाला है, ठीक है। तो हम पीछे के Trend से आगे के Trend को आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है। तो अगर आप देखें आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, सिंपल, सबसे पहले आपको लाइन चार्ट में कन्वर्ट करना है। तो लाइन चार्ट से क्या होगा, आपको देखने में आसानी होगी, कंफ्यूजन कम होगा, ठीक है। जब आपने लाइन चार्ट कन्वर्ट कर लिया तो अब रहा सवाल कि आपको इमेजिन करना है पहाड़ को। जैसे आप देखते हैं पहाड़ जो होता है, पहाड़ कैसा होता है, उसके अपर एंड पे चोटी बना होता है। तो पहाड़ की चोटी और नीचे एंड पे नीचे की चोटी समझ लीजिए एक तरीके से, छोटा, जैसे ये बड़ा पहाड़ है, इसके नीचे छोटा पहाड़ है ये, तो ऐसे करके उसके टॉप और बॉटम हम फाइंड करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी हम यहाँ से अगर देखें, इसी जगह से देखें, तो इसको आइडेंटिफाई करने के लिए हम एक लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन यूज़ कर लेते हैं ताकि हमें आसानी रहेगा, या रे ले लीजिए। तो लेट से हमने इसको यहाँ पे, यहाँ से शुरू किया, हमने यहाँ से जर्नी शुरू कर रहे हैं। तो आप देखेंगे इसके बाद जब यहाँ से आपने चढ़ाई शुरू की पहाड़ पे, तो ये एक पॉइंट था जिसके बाद पहाड़ से आप नीचे उतरने लगे। तो इस वक्त तक का हाईएस्ट पॉइंट क्या था, ये। तो अगेन हम एक मार्क कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद ये जब आप नीचे गए तो क्या इस जहां से आपने स्टार्ट किया था उसके नीचे जा पाए? जब तक आप उसके नीचे नहीं गए आप अभी भी एक अप Trend में है, यानी कि ऊपर के तरफ जा रहे हैं। तो अगर देखें यहाँ पे एक और चोटी बना, यहाँ पे नीचे का बेस बना बट पूरा नीचे नहीं गया, तो अगेन आपने इसको भी मार्क कर लिया, ये आपका लोएस्ट पॉइंट हो गया। फिर यहाँ से आपने चढ़ाई शुरू किया, ठीक है, फिर पीछे आए, अगेन ये दोनों पॉइंट आपके मार्क कर लिए आपने, ठीक है। अब देखते जाइए, समझते जाइए क्या हो रहा है अभी। अब ये अगर आप एक चीज़ देखें, जब भी आप पहाड़ पे चढ़ रहे हैं ब्रेक ले रहे हैं, फिर चढ़ रहे हैं फिर ब्रेक ले रहे हैं, फिर चढ़ रहे हैं फिर ब्रेक ले रहे हैं, तो अभी कभी भी क्या इसमें से कोई भी ब्रेक हो रहा है नीचे की तरफ? कोई भी ऐसा पॉइंट आया जो आपने जब से स्टार्ट किया उसके नीचे गया? नहीं गया। तो इसका मतलब जब तक वो नीचे नहीं आता है वो स्टॉक अप Trend में है, ठीक है। और जैसे जैसे आप ऊपर चढ़ते जाएंगे आपका फिर नीचे वाला हिस्सा डिलीट करते जाइए। अब आपका नीचे का पॉइंट ये हो गया, जब तक ये नहीं टूटता आप अप Trend में बने रहिए, ठीक है। अगेन जब ये ऊपर चले गए, यहाँ तक पहुँच गए, तो अब आपका ये Trend और मूव करके यहाँ तक आ गया, तो अब आपका लोएस्ट पॉइंट यहाँ पे हो गया। तो ये जब तक Trend नहीं टूटता, ये आप एक तरीके से क्या समझ पा रहे हैं यहाँ पे देखिए, कि धीरे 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 करके आप ये एक अप Trend में जा रहे हैं। 45 डिग्री के एंगल के साथ आप ऊपर की तरफ जा रहे हैं। कभी भी 45 डिग्री के अप्रॉक्स अगर बनता है तो इसका मतलब है कि वो अप Trend में है, नीचे से ऊपर, ठीक है। और इसका अपोजिट अगर ऐसे बनेगा तो वो डाउन Trend में है, ठीक है। चल, तो हम इस तरीके से आइडेंटिफाई करते हैं कि स्टॉक अप Trend में है कि डाउन Trend में। तो अगर हम देखें आगे आगे के लिए, अब यहाँ तक हम पहुँचे, हम फटाफट से अब ड्रॉ करते चलते हैं कि कहाँ कहाँ ऐसे डाउन पॉइंट और ये बिल्कुल पास है तो हम बिल्कुल पास वाले को इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए हमने अब तक यहाँ तक ड्रॉ कर लिया। देखिए अब जैसे ये है, ये चोटी ऑलमोस्ट आसपास है तो हम इसको कंसिडर कर सकते हैं एक ही, बार बार हम ड्रॉ नहीं करेंगे। अब आगे देखते हैं, अभी तक ये बिल्कुल अप Trend में चल रहा है और ये डाउन Trend में कब आएगा, जब तक कि ये लो ब्रेक नहीं करता है। तो अब आगे रिप्ले मोड में देखेंगे कि क्या इसका हाईएस्ट पॉइंट आ चुका है या अभी और ऊपर जा रहा है, ठीक है। मार्केट कभी भी सीधा नहीं चलता है, अप एंड डाउन करके ही चलेगा। तो अगर आप ओवरऑल पीछे से देखें तो ये अप Trend में चल रहा है, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं, रिप्ले मोड में हम चल रहे हैं। देखिए स्टॉक ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो मान लीजिए आपने यहाँ से पीछे का भूल जाइए, क्योंकि आपने देखा पीछे का अप Trend है, एक पुल बैक आ रहा है और यहाँ से एक रिवर्सल दे रहा है ऊपर की तरफ, तो आपने यहाँ पे बाय कर लिया। लेट से आपने यहाँ पे बाय कर लिया, इस जगह पे आपने कुछ बाय कर लिया स्टॉक या जो भी है, तो आपका क्या होगा, आप इस स्टॉक में कब तक बने रह सकते हैं, जब तक कि इस लेवल को, इसको, इस वाले लाइन को ये ब्रेक नहीं कर देता, ठीक है। और आपको जब प्रॉफिट में आ जाओ तो आप अपने लॉस को, जो आपका एग्जिट पॉइंट है उसको धीरे धीरे नीचे के लेवल से खिसकाते जाना है। तो लेट से जब आप इस लेवल पे थे, आप यहाँ तक पहुँच गए, तो अब आपका नेक्स्ट स्टॉपेज क्या हो गया, ये। तो कम से कम इतने दूर की प्रॉफिट तो आप बुक कर पाओगे, because market का कुछ नहीं पता, वो कभी भी नीचे आ सकता है या कभी भी बहुत ऊपर जा सकता है। तो आपको एक डिसीजन लेना पड़ेगा और वो डिसीजन इसी के अकॉर्डिंग आप ले सकते हो। तो जैसे देखिए ये अप Trend में चल रहा है, ठीक है। आगे अब हम रिप्ले करके देखते हैं और क्या होता है। देखिए ऑल ऑफ द सडन ये फॉल किया, तो अगर आपने यहाँ पे बुक किया होता प्राइस पे तो आपको एक कुछ ना कुछ प्रॉफिट दे दिया होता। अगर ये ऊपर जाता अच्छी बात थी। अब देखना ये कि जब ये फॉल हुआ तो क्या यहाँ से वापस जा रहा है या और नीचे जा रहा है। अगर ये और नीचे जाने लगा तो समझिए कि अब वो डाउन Trend शुरू हो गया। कैसे कैसे, अब आप देखिए ये हाईएस्ट पॉइंट था, इस हाईएस्ट पॉइंट के बाद नेक्स्ट हाईएस्ट पॉइंट ये था, ठीक है। मार्केट ने एक बार और कोशिश की है लेकिन इस हाईएस्ट पॉइंट को ऊपर की तरफ धक्का नहीं दे पा रहा और वो धीरे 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 नीचे की तरफ आना चालू कर रहा है, ठीक है। तो हम देखते हैं आगे क्या हो रहा है।
ओके, अगेन यहाँ पे फिर देखिए यहाँ स्टॉपेज लिया उसने, बट यहाँ पे नीचे ब्रेक नहीं कर रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे फिर से री एंट्री कर सकते हैं एक छोटे से प्रॉफिट के लिए। अब अगर ये ऊपर जाए अच्छी बात है, नीचे जाए तो आप यहाँ से फिर से एग्जिट कर सकते हैं। देखिए ट्रेड को ऐसे ही किया जाता है, पर Trend को समझने के लिए, क्योंकि अभी हम Trend समझ रहे हैं, तो अभी तक ये यहाँ तक ये अप Trend में था, अब वो धीरे धीरे डाउन Trend में आ रहा है। देखिए अब ये इस पॉइंट पे जब इसने लेवल बनाए, इसके ऊपर अगर नहीं जाता है और इस लाइन को ब्रेक कर देता है तो समझिए इसका डाउन Trend कंटिन्यू है। तो देखते हैं, देखिए अब इसने दोबारा इसी जगह पर, मतलब इसको होल्ड कर रही है, बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल हो गया जहां से मार्केट नीचे नहीं जा रहा, लेकिन इस लेवल के ऊपर चला गया तो मतलब फिर से ये अप Trend को कंटिन्यू करने वाला है। चलिए देखते हैं, देखिए जा रहा है ऊपर, ओके ओके ओके, अगेन अब देखिए जब आपने मान लीजिए यहाँ पे आपने एंट्री ली, ठीक है, और ये कंटिन्यूस ऊपर जा रहा है, तो अगला ये स्टॉपेज क्या था, ये ये जो पिछला हाई था ये आपका स्टॉपेज हो गया, यहाँ तक आपको रुकना है कम से कम। अगर इसके नीचे जाने लगा आप फिर से प्रॉफिट बुक करके बाहर आ जाइए, अगर नहीं जा रहा है तो ये और ऊपर जाएगा। तो इस तरीके से देखिए अभी क्या हुआ, यहाँ से Trend अप था, यहाँ जाने के बाद रुक गया, फिर ये कुछ टाइम तक साइडवेज हुआ, अब ये फिर से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो Trend को ऐसे आसानी से आप समझ पाएंगे। जैसे जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे चार्ट पे, इसको थोड़ा प्रैक्टिस कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि ये Trend कैसे फॉर्म हो रहा है। देखिए देखिए ऊपर जा रहा है, कंटिन्यूएशन में गया। अब देखिए जब भी ऐसे कंटिन्यूएशन में जब जाए तो बी रेडी, आप बिल्कुल जब 90 डिग्री में मूव हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि वो कभी भी उसी स्पीड में वापस आ सकता है। तो जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पे लिया, लेट से इसके हाई के ऊपर निकल गया जब स्टॉक इसके हाई के ऊपर निकल गया, आपने मान लीजिए यहाँ पे एंट्री ले ली, यहाँ पे एंट्री ले ली, तो आप कंटिन्यूसली स्टॉप लॉस को बढ़ाते रहिए क्योंकि ये सीधे जा रहा है। कभी भी स्टॉक मार्केट का नेचर नहीं होता है कि वो सीधे जाए, अगर जा रहा है तो then there is something wrong, ठीक है। तो ये जा रहा है तो बी अलर्ट, और आपको मौका मिले जहां आप बुक करने के लिए रेडी रहे, ठीक है। तो आगे देखते हैं कैसे मूव कर रहा है ये, कि कंटिन्यूसली जा रहा है ये। तो देखिए हम कैंडल में कंफ्यूज होते हैं, बट लाइन चार्ट हमें बहुत आसानी से हेल्प करता है।
चीज़ों को समझने में। अब देखिए यहाँ पे देखिए, अभी हम फिर रोकते हैं और देखते हैं इसको जरा। जब ये यहाँ पे आया, ये लेवल कंटिन्यूअसली, अब ये लेवल पे आके मार्केट ने यू टर्न लिया ये लेवल पे, तो ये अब आपका हाईएस्ट पॉइंट हो गया, ठीक है। और जब ये यू टर्न ले रहा है तो ये पॉइंट से फिर अगेन यू टर्न लिया है, तो ये भी आपका लोएस्ट पॉइंट हो गया आपका, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ से जब ये मूव कर गया तो ये फेज निकल चुका है, यहाँ से अभी भी ये अप Trend में ही है, ये स्टॉक कंटिन्यूसली अप Trend में, नीचे नहीं जा रहा है। अब इसके लिए डाउन Trend कब स्टार्ट होगा, जब इस लेवल को ये ब्रेक करेगा। जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होता है, अब आपके लिए ये एक सेफ जोन है, ठीक है। तो इन केस अगर इसको ब्रेक करें आप एग्जिट कर सकते हैं स्टॉक से, अगर नहीं तो इसको चलने दीजिए। तो देखिए आगे देखते हैं क्या होता है। देखिए अभी भी अप Trend में, अगेन जब अगला लेवल आया आपने ये, अब ये हो गया आपका लोएस्ट पॉइंट, तो ये अभी भी अप Trend में 45 डिग्री के एंगल में अभी भी ये चल रहा है। आप चाहें तो इसको कैंडल में कन्वर्ट करके देखिए, अब आपको समझ में आएगा। देखिए कैसे हमने चीज़ों को आसानी से समझा, लाइन चार्ट पे कितनी आसानी से हम समझ पा रहे हैं कि Trend कैसे मूव करता है, Trend को हम कैसे आइडेंटिफाई करें कि स्टॉक अप में है, डाउन में है, साइडवेज में है, ठीक है। ये आसान तरीका होता है Trend को आइडेंटिफाई करने का। अब चलिए कोई डाउन Trend में भी देख लेते हैं। लेट से हम कोई दूसरा स्टॉक देखते हैं जिसमें औरो फार्मा, चलिए औरो फार्मा देख लेते हैं। कोई भी देख सकते हैं, टेक्निकल सब जगह काम करता है। जैसे यहीं पे देखते हैं 2022 से देख लेते हैं। चलिए मैं रिप्ले मोड में लगा देता हूँ या थोड़ा और पीछे चल लेते हैं, यहाँ से चलते हैं, ठीक है, यहीं से चलते हैं। आप खुद ट्राई करके देखिए तब आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ओके, यहाँ तक हमें पता है, तो इसके नियर बाय जो रेंज है हम उसको ही सिर्फ मार्क करेंगे, बात ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे। तो लोएस्ट पॉइंट एक ये दिख रहा है और एक ये दिख रहा है, यही दो पॉइंट है। हमने फटाफट से इस पॉइंट पे मार्क लगा दिया, ठीक है, और इसको लाइन में कन्वर्ट कर देते ताकि हमें कंफ्यूजन ना हो। ये हो गया, ठीक है। अब हम रिप्ले मोड में करते हैं और छोटे छोटे भी उसको कर सकते हैं। जैसे ये एक लेवल है, ये एक पहाड़ी था यहाँ पे और यहाँ पे टकराया, ठीक है। तो आपका ये जो पॉइंट अगर इसके नीचे जाता है तो आपका डाउन Trend, अभी तक ये अप Trend में चल रहा है। चलिए आगे देखते हैं, ये कंटिन्यूसली चल रहा है, अगेन होल्ड कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, स्टॉप। अब देखिए हाईएस्ट पॉइंट कहाँ बना, यहाँ बना, ठीक है। अब आपका या तो इसके ऊपर जाए तो एंट्री लीजिए, या इसके नीचे अगर यह सपोर्ट करके यू टर्न ले रहा है तब एंट्री लीजिए, अगर नीचे जा रहा है तो समझिए कि अब ये डाउन Trend में धीरे धीरे जाने लगा। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है।
देखिए इसने ब्रेक कर दिया। अब यहाँ पे भी आपको क्या समझने को मिल रहा है, अगर आप समझे तो क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। सॉरी थोड़ा वीडियो लंबा हो रहा है, बट आपको समझना ज़रूरी है, क्या कॉन्सेप्ट नहीं समझेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे कंटिन्यूसली क्या हो रहा है, ये एक धीरे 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 नीचे की तरफ का मूवमेंट आपको दिख रहा है। हायर हाइज नहीं बना रहा है, हायर लोज बना रहा है। जो पिछला पहाड़ी उससे छोटा पहाड़ी उससे छोटा पहाड़ी एंड सो ऑन, आप ऐसे समझ लीजिए, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं कि क्या होता है। देखिए धीरे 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 स्टॉक नीचे की तरफ, नीचे के पायदान पे मूव कर रहा है। देखिए स्टॉप, देखिए अब आप मान लीजिए यहाँ तक मार्केट ने एक बार मौका दिया, दो बार मौका दिया, अब देखिए ये हायर एंड से धीरे धीरे घट रहा है, ऊपर तक नहीं जा पा रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे आपको निकल जाना चाहिए। देखिए अगर आप जो नहीं निकला तो प्राइस एकदम से फॉल किया यहाँ तक, ठीक है। अब यहाँ पे भी बहुत तेज़ी से फॉल कर रहा है, तो आपको नहीं पता वो कहाँ जाके रुकेगा, ठीक है। <clears throat> अब देखिए ये एक लेवल आया जहाँ पे वो स्टॉप लिया, ठीक है। तो पीछे के Trend को देख के क्या समझ सकते हैं कि ये डाउन Trend चल रहा है। तो इस तरीके से आप डाउन Trend को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Up trend, down trend, sideways कैसा होगा, जैसे मान लीजिए ये एक टर्म है, इतने दिनों में, जैसे यहाँ से लेके लेट से यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो एरिया है ये एक साइडवेज है। साइडवेज कैसे है, देखिए ये जो एरिया है इस पूरे एरिया में क्या हुआ है, मार्केट ना तो इस लाइन के ऊपर जा रहा है, सॉरी ना तो इस लाइन के ऊपर जा रहा है, ठीक है, और ना तो इस लाइन के नीचे आ रहा है। तो स्टॉक इसी रेंज में काफ़ी टाइम तक, इसी रेंज में काफ़ी टाइम तक फंसा हुआ है, ठीक है। तो ये सिंपल बेसिक टिप है जिसको आप आराम से समझ सकते हैं, ट्रिक है जिसके वजह से आप Trend को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बहुत सिंपल वे में आप Trend को आइडेंटिफाई, आप खुद से प्रैक्टिस करके देखिए, आपको बहुत आसान लगेगा Trend को ढूंढना, समझना, ठीक है।